आज मैं आपको बताने वाली हूँ चने के दाल के लड्डू और मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊँगी जिससे लड्डू मार्केट जैसे टेस्टी बनेंगे। Hello everyone, welcome back to my channel Apurva's kitchen secret. Ingredients मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है, आप वहाँ पे जाके भी चेक कर सकते हो। बेसन का लड्डू बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और इसको मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और यहाँ पे मैंने एक कप चना का दाल लिया है। मेजरमेंट कप से मैंने एक कप लिया है और इस चना के दाल को मैं कढ़ाई में डाल दूँगी रोस्ट करने के लिए। तो इसको क्या करना है, मीडियम फ्लेम पे हमें इसको भूनना है। हाई फ्लेम पे आप मत भूनिएगा, नहीं तो ये जो दाल है वो जल जाएगा। तो हम इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे तरीके से भूनेंगे। आप चाहे तो बेसन का भी लड्डू बना सकते हैं, बट चना के दाल का लड्डू बनाने से एक अलग टेस्ट आता है लड्डू में, तो आप ये ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छा लगता है लड्डू। दाल को मैं मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करूँगी, आपको यहाँ पे हाई फ्लेम नहीं करना है, नहीं तो दाल जल जाएगा। अभी आप देख सकते हो कि जो दाल का कलर है वो चेंज हो गया है, वो ब्राउन कलर में हो गया है और इसको मैं कंटिन्यू मिला रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं गैस बंद कर दूंगी और अभी मैं इस दाल को एक प्लेट में निकाल दूंगी और यहाँ पे ठंडा होने के लिए मैं इसको रख दूंगी दाल को। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम आगे का प्रोसेस करेंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि क्या करना है। तो अभी मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है। उसके बाद सेम कढ़ाई में मैं घी डालूंगी, हल्का सा, ज़्यादा घी हमें नहीं यूज़ करना है यहाँ पे अभी, तो हल्का सा घी डाला है मैंने। उसके बाद मैंने यहाँ पे काजू लिया है। काजू को हम रोस्ट करेंगे लो फ्लेम पे, आपको हाई फ्लेम नहीं करना है। अगर आपने हाई फ्लेम किया तो ये जो काजू है वो जल जाएगा। जब भी आप ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करते हैं हमेशा लो फ्लेम पर ही रोस्ट करें, नहीं तो ड्राई फ्रूट्स जो है वो जल जाती है। तो यहाँ पे जो काजू है वो रोस्ट हो चुका है, अभी मैं इसको निकाल लूँगी। उसके बाद सेम कढ़ाई में मैं मखाना रोस्ट करूँगी। तो यहाँ पे मैंने मखाना लिया है और इसको भी मैं लो फ्लेम पे रोस्ट करूँगी, हाई फ्लेम पे रोस्ट नहीं करना है, नहीं तो ये जल जाएगा। और लो फ्लेम पे रोस्ट करने से क्या होता है, ये बहुत ही क्रंची लगता है। तो इसको लड्डू में कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर मैंने मखाना को एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लिया है और उसके बाद मैं इसको एक बाउल में निकाल लूँगी। तो आप देख सकते हैं ये इसका कलर भी चेंज हो गया है। तगार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मेजरमेंट कप से एक कप चीनी ली है और यहाँ पे मैंने पानी लिया है वन थर्ड कप पानी और उसके बाद यहाँ पे मैंने घी लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसी कढ़ाई में हम यहाँ पे चीनी डालेंगे, जो हमने एक कप चीनी ली है मेजरमेंट कप से, तो ये हमने कढ़ाई में डाल दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूंगी पानी और हाई फ्लेम पे मैं इसको गाढ़ा करूंगी, कंटिन्यू इसको मिलाते रहना है। आप चाहे तो मार्केट से भी बूरा खरीद सकते हो, अगर आप घर पर बनाते हो तगार तो उससे ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है लड्डू में। तो इसको मैं कंटिन्यू हाई फ्लेम पे मिलाती रहूँगी और इसको गाढ़ा आपको करना है।
और आपको बस कुछ टिप्स ध्यान रखने हैं तो इससे आपके जो लड्डू है वो बहुत अच्छे बनेंगे। तो आप देख सकते हो कि चाशनी पहले से गाढ़ी हो चुकी है और इसको कंटिन्यू मैं हाई फ्लेम पे मिलाती रहूँगी। तो जब ये गाढ़ी हो जाए पूरी तरीके से, आप देख सकते हैं कि ये पूरा गाढ़ा हो चुका है और यहाँ पे मैं गैस का फ्लेम लो कर दूँगी और एक चम्मच के करीब मैं घी डालूँगी। घी डालने से क्या होता है, जो तगार है वो मुलायम बनता है। अभी मैं यहाँ पे गैस जो है बंद कर दूँगी और इसको कंटिन्यू मिलाती रहूँगी। तो आप देख रहे हैं कि इस तरीके का ये जो तगार है वो बन गया है। अभी आपको क्या करना है, इस चीनी को आपको छान लेना है। छानने से क्या होगा, ये जो आपको जो लम्स दिख रहे हैं वो नहीं दिखेंगे, इस तरीके के हो जाएँगे। इसलिए अच्छा रिजल्ट के लिए लड्डू अच्छा बने, इसके लिए चीनी को हमने छान लिया है और इस तरीके का टेक्सचर हो गया है। अभी हम क्या करेंगे कि एक ग्राइंडर लेंगे और ये जो चना का दाल हमने रोस्ट किया था अब वो ठंडा हो गया है। अब हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे चना का दाल डाल दिया है और इसको आपको क्या करना है, ज़्यादा स्मूथ नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा सा होना चाहिए क्योंकि बेसन का जो लड्डू है वो दरदरा सा होता है। तो मैंने इसको पीस लिया है और आप देख सकते हो कि वो हल्का सा दरदरा था। तो यहाँ पर मैंने जो है घी डाला है, उसके बाद बेसन को डाल देंगे घी में और इसको लो फ्लेम पे भूनेंगे। आपको ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम वो लो ही रहना चाहिए, आपको हाई नहीं रखना है। अगर आपने हाई फ्लेम पे बेसन को भूना तो जो बेसन है वो जल जाएगा और अच्छे से नहीं भूनेगा। इसके लिए हमें यहाँ पे गैस का फ्लेम लो ही रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं रखना है। तो अभी मुझे यहाँ पे लग रहा है कि घी कम है, इसलिए मैं यहाँ पे दो चम्मच घी डालूँगी और फिर से इसको मिलाऊँगी। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो बेसन है वो चिपकना नहीं चाहिए, कंटिन्यू आपको इसको मिलाते रहना है और लो फ्लेम पे ही आपको ये सारा काम करना है, हाई फ्लेम पे नहीं करना है। अगर आपने बेसन को अच्छे से नहीं भूना तो जो आप लड्डू बनाएँगे ना वो आपके मुँह में चिपकेगा, इसलिए हमें बेसन को अच्छे तरीके से भूनना बहुत ज़रूरी होता है। तो मैं यहाँ पे इसको लो फ्लेम पे कंटिन्यू मिला रही हूँ। आप देख सकते हो कि पहले से इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया है। तो आपको जो मैं टिप्स बता रही हूँ, अगर आप वो फॉलो करोगे तो आपका जो बेसन का लड्डू है वो बहुत अच्छा बनेगा। तो आप देख सकते हो कि पहले से इसका काफ़ी जो है कलर चेंज हो गया है। बेसन को यहाँ पे हमने अच्छे तरीके से भून लिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। यहाँ पर मैंने नॉर्मल पानी यूज़ करी है और जिस तरीके से मैं पानी डाल रही हूँ आपको उसी तरीके से पानी डालना है। तो हम पानी इसलिए डाल रहे हैं, इससे क्या होगा, जो बेसन में जो दाने बने हुए हैं वो रहेंगे, बस पानी ये सूख जाएगा, बट ये जो दाने हैं बेसन है वो बने रहेंगे, इसके लिए हम पानी डाल रहे हैं। उसके बाद मैं इसको लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से मिला लूँगी। तो आपको जो मैंने ये टिप्स बताया है आप ये ध्यान रखना, तो इससे जो है आपके लड्डू हैं अच्छे बनेंगे। तो अभी मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी और अब मैं इसको एक बाउल में निकाल दूँगी बेसन को। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है और यहाँ पे बेसन को मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी। आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि आपको लड्डू उस टाइम पे बनाना है जब बेसन हल्का सा गर्म हो।
जब आप अपने हाथों से टच करके लड्डू बना सको, उस तरीके का गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। तो अभी मैंने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया है। उसके बाद यहाँ पे बेसन जो है वो ठंडा हो गया है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, इतना ठंडा करना है कि वो उसको मैं हाथ से टच कर सकूँ। तो यहाँ पे मैंने वो चीनी ली है जो हमने बनाया था तगार, ये वही है। उसके बाद हाँ, आप अपने मीठा के अकॉर्डिंग इसमें तगार डाल सकते हैं। मैं अपने मीठा के अकॉर्डिंग इसमें तगार डाल रही हूँ। उसके बाद मैं इन दोनों को अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी अपने हाथों से। तो जैसा मैं कर रही हूँ आपको ऐसा ही करना है। आप देख सकते हो कि मैं अपने हाथों से इसको टच कर पा रही हूँ, ये ज़्यादा गर्म नहीं है अभी। तो मैं इसको मिलाऊँगी अच्छे तरीके से। और उसके बाद मैंने यहाँ पे इलायची पाउडर डाला है। आप इलायची पाउडर ज़रूर डालना, इससे अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद अब मैं आपको बताऊंगी मखाना कैसे यूज़ करना है। जिस तरीके से मैंने लिया है मखाना को इस बेसन में बाइंड कर देना है आपको। और जब आप ये लड्डू बनाओगे ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो आप ये ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद मैं यहाँ पे इसको राउंड शेप दूंगी। आप ये मखाना ज़रूर डालना लड्डू में, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और क्रंची लगता है। तो इसके बाद मैं इसे हल्के हल्के हाथों से राउंड बना लिया मैंने। आप देख सकते हो ये कितना अच्छा दिख रहा है। इस तरीके से आपको लड्डू बनाना है। बस कुछ टिप्स ध्यान रखने हैं तो आपके ये जो सारे लड्डू हैं अच्छे बनेंगे। तो मैंने सारे लड्डू इसी तरीके से बना लिया है। आप देख सकते हो ये कितना अच्छा दिख रहा है। बस ध्यान रखना है बाइंड करते टाइम कि आपको ज़्यादा ठंडा बेसन नहीं करना है, इतना ठंडा रखना है कि आप अपने हाथों से उसे लड्डू बना सको, आप टच कर सको बेसन को। सो गाइस, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे हिट करें, लाइक करें एंड शेयर करें एंड कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।